Hello everyone, welcome back to our channel. पिछली क्लास में हमने प्लेन का इक्वेशन देखा था इंटरसेप्ट फॉर्म में। आज हम देखने वाले हैं equation of a plane in the normal form. आज हम नॉर्मल फॉर्म में इक्वेशन को देखने वाले हैं। नॉर्मल मीन्स हमारा क्या होता है, 90 डिग्री मीन्स परपेंडिकुलर। तो इस केस में हम देखेंगे हमारा प्लेन का इक्वेशन क्या होगा। तो हमारा नॉर्मल फॉर्म में भी दो तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, एक तो वेक्टर फॉर्म में और दूसरा कार्टेशियन फॉर्म में। तो सबसे पहले हम वेक्टर फॉर्म में देखते हैं कि कैसे हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं equation of a plane in the normal form को। तो यहाँ पे हमारा एन पी जो है वो लाई कर रहा है प्लेन पे, और एन पी जो है परपेंडिकुलर है एन कैप के, जहाँ पे हमारा एन कैप जो है यूनिट वेक्टर है अलोंग ओ एन, और यहाँ पे ओ पी पोजीशन वेक्टर है, उसका वैल्यू किसके बराबर हमने लिया है, आर वेक्टर के। तो देखते हैं कैसे हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले स्टेटमेंट देख लेते हैं क्या है। If n cap is a unit vector normal to a given plane, n cap क्या है, यूनिट वेक्टर है जो क्या है, नॉर्मल है किसके, गिवन प्लेन एन पी के। डायरेक्टेड फ्रॉम द ओरिजिन, हमारा ओरिजिन क्या है यहाँ पे, O, to the plane and P is the length of the perpendicular. P जो हमारा है ये परपेंडिकुलर लेंथ है ड्रॉन फ्रॉम द ओरिजिन, वो ओरिजिन से ड्रॉ किया गया है कहाँ तक, टू द प्लेन, वो प्लेन एन पी तक ड्रॉ किया गया है पी को। Then the vector equation of the plane is R vector dot n cap equals P. तो इस केस में हमारा इक्वेशन क्या हो जाएगा, आर वेक्टर का अगर हम एन कैप के साथ डॉट करेंगे तो वो किसके बराबर हो जाएगा, पी के बराबर हो जाएगा। तो देखते हैं हम कैसे इसको सॉल्व कर सकते हैं। मान लेते हैं let n cap be a unit vector along ON vector, then ON vector equals, यहाँ पे हमारा ON जो है पोजीशन वेक्टर वो किसके बराबर है, P N cap के, एंड हमारा OP जो पोजीशन वेक्टर है हमने क्या लिया है, इसको R vector के बराबर लिया है।
NP vector lies on the NP vector lies on the plane, NP vector is perpendicular to n cap. NP का NP कहाँ लाई कर रहा है? प्लेन पे, और NP क्या है? परपेंडिकुलर है n cap के। NP और n cap एक दूसरे के क्या है? परपेंडिकुलर। हमें पता है कि अगर दो वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो तो उनका डॉट प्रोडक्ट जीरो के बराबर होता है। तो यहाँ पे हमारा NP vector dot n cap equals zero, दोनों वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट किसके बराबर हो जाएगा? जीरो के बराबर। तो NP जो हमारा पोजीशन वेक्टर उसको क्या लिख सकते हैं? OP vector minus ON vector dot n cap equals zero. फिर क्या करेंगे हम, एन कैप को OP के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो हमारे पास OP का वैल्यू किसके बराबर है? OP जो है वो आर वेक्टर के बराबर है, तो हम लिख लेते हैं OP के बदले R vector minus ON जो हमारा है किसके बराबर है? पी एन कैप के बराबर है, डॉट एन कैप। अब डॉट करेंगे हम तो क्या आ जाएगा? R vector dot n cap minus P n cap dot n cap equals zero. तो यहाँ से हमारा क्या आ जाएगा? R vector dot n cap minus यहाँ पे n cap dot n cap क्या हो जाएगा? One, P equals zero. R vector dot n cap minus P है, राइट साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा? पी के बराबर। तो आ गया हमारा equation of the plane in the normal form. तो वेक्टर फॉर्म में हमारा आ गया इक्वेशन किसका? प्लेन का। यहाँ पे हमारा एन कैप क्या है? Unit vector perpendicular to the plane, और हमारा पी यहाँ पे क्या है? Perpendicular distance from the origin. यहाँ पे हमारा पी क्या है? परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, कहाँ से? ओरिजिन से। तो जब कभी भी आपको equation of plane the normal form को वेक्टर फॉर्म में बताने को बोले तो कौन सा इक्वेशन यूज करेंगे? आर वेक्टर और एन कैप का डॉट जो होगा किसके बराबर हो जाएगा? पी के बराबर हो जाएगा।
नोट के तौर पे एक चीज़ देख लीजिए, if N is a vector normal to a given plane, then r vector dot n vector equals q। तो याद रख सकते हैं, अगर हमें कोई वेक्टर दे दे n और वो क्या हो, नॉर्मल हो किसी गिवन प्लेन के, उस केस में हमारा r डॉट n जो है वो q के बराबर हो जाएगा। ये भी हमारा equation of the plane ही होगा। तो ये क्या करेगा हमारा, रिप्रेजेंट्स अ प्लेन। ये इक्वेशन भी किसको रिप्रेजेंट करेगा, प्लेन को। अब हम देखेंगे कि equation of a plane को कार्टेशियन फॉर्म में कैसे डिनोट करते हैं। We know that the vector equation of a plane in the normal form is, equation of a plane normal form में हमारा क्या था, r vector dot n cap equals p। इस इक्वेशन को मान लीजिए equation number first. Taking r vector equals x i cap plus y j cap plus z k cap and n cap को मान लीजिए a i cap plus b j cap plus c k cap, जहाँ पे हमारा ए बी सी क्या है, direction ratios of the normal to a given plane. यहाँ पे ए बी सी हमारा क्या है, डायरेक्शन रेशियो है। तो अब आर और एन कैप का वैल्यू क्या करेंगे हम, इक्वेशन फर्स्ट में रखेंगे। तो हमारा इक्वेशन फर्स्ट क्या हो जाएगा, x i cap plus y j cap plus z k cap dot a i cap plus b j cap plus c k cap equals p।
अब क्या करेंगे हम, डॉट प्रोडक्ट करेंगे, आई का आई के साथ, जे का जे के साथ और के का के के साथ। तो आई का आई के साथ डॉट प्रोडक्ट करने करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा वन। तो यहाँ पे I डॉट आई क्या होता है वन, तो हमारा क्या बचेगा A X. Similarly B Y plus C Z equals P, which is which is required equation of the plane. ये जो हमारा A X plus B Y plus C Z equal to P जो आया है, ये हमारा क्या है, Cartesian equation of a plane in the normal form. तो ये हमारा क्या है, equation of a plane जो है वो हमारा कार्टेशियन फॉर्म में जब भी पूछे तो आप क्या यूज करेंगे, A X plus B Y plus C Z equals P, जहाँ पे हमारा ए बी और सी क्या है, direction ratio of the normal to a given plane. तो आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में हम देखेंगे equation of a plane in the normal form से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching.